नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी bridal blouse cutting and stitching. इसको आप कढ़ाई वाला ब्लाउज भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे जो ब्लाउज का जो कपड़ा है उसमें इस तरह की कढ़ाई है। तो इसको आप आगे की साइड भी ले सकते हैं, पीछे की साइड भी ले सकते हैं। इसमें इतना ही कपड़ा है, इसमें एक कढ़ाई है और एक यहाँ पे प्लेन है। तो सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे, उसके बाद जो हमारा कढ़ाई का कपड़ा है उसकी कटिंग करेंगे। तो अस्तर को देखिए हमें डबल करके रखना है। अब हमारी जो चेस्ट है उसका निशान लगाएंगे। तो हमारी बत्तीस चेस्ट है तो सोलह इंच पे एक निशान लगा लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे गुंजाइश लेंगे दो इंच। अब हमें पल्लर को छोटा बड़ा करना है। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो लंबाई है वो चौदह इंच की है और दो इंच हमारा आगे का पल्लर बड़ा है, तेरह इंच का ये तैयार रहेगा। इसको हमें ऐसे करके अब यहाँ पे हमें शोल्डर लेने हैं पाँच इंच, आरोमल लेंगे हम यहाँ पे साढ़े पाँच इंच। उसके बाद यहाँ पे गोलाई, गले की चौड़ाई हम दो इंच की लेंगे। गले की लंबाई हम यहाँ पे चार इंच ले रहे हैं। अभी जो हमारी डिजाइन है उसके हिसाब से हमें लंबाई रखनी है। अब ये पीछे का हमारा जो छोटा है वो पीछे का है और जो लंबाई में बड़ा है वो आगे का है। अब पीछे की साइड देखिए हम इस तरीके से प्लेट का निशान लगाएंगे और पीछे का गला है हमारा वो है लंबाई में दस इंच। यहाँ पे हमने दस इंच की लंबाई रखी है गले की। आप चाहें तो यहाँ पे छोटा भी बना सकते हैं, बड़ा भी बना सकते हैं।
आगे की साइड हम यहाँ पे आरोमल का कटिंग करेंगे आधा इंच और इसमें हम टक्स का निशान लगाएंगे, वो लगाएंगे नौ इंच पे। अब जो हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे, तो बत्तीस है तो आठ इंच पे निशान लगाएंगे फिटिंग का, क्योंकि हमारा जो पीछे का पल्लर है वो सोलह इंच का है। आठ इंच का आधा करेंगे तो यहाँ पे आएगी हमारी चार इंच प्लेट और इसके बराबर एक प्लेट यहाँ पे। इसमें हमें दो दो इंच की दूरी रखनी है। ये हमारी चारों प्लेटें हो गई। अब सबसे पहले हम इसको निकालेंगे, इसको हम आगे की साइड रखेंगे जो हमारा कढ़ाई का कपड़ा है। तो इसको हम साइड वाला चैन का भी बना सकते हैं और आगे का हुक्का भी बना सकते हैं और पीछे के हुक्का भी बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ से हम लंबाई ज़्यादा लेंगे तो यहाँ पे फिर एक गले की डिजाइन है वो बेकार लगेगी, तो हमें लंबाई यहीं तलक रखनी है, गले के यहीं तलक रखेंगे लंबाई। तो जिसका ये कपड़ा है उसने ऐसे ही बोला है कि जितना ये मेरा छोटा गला है उतना ही रखें आगे की साइड, जैसे ये डिजाइन का है इसलिए। अभी हमारा आगे का हो गया। तो जैसे मैंने आपको बताया यहाँ से आप काट लें तो आप इसको आगे का हुक्का भी बना सकते हैं। अगर आप पीछे का हुक्का बनाना चाहें तो यहाँ से ना काटें, फिर आपको पीछे का पल्लर काटना है बीच में से। यहाँ से आपको फिर पीछे का पल्लर कटिंग करना पड़ेगा जब आप पीछे का हुक्का बनाएंगे तो। अगर साइड चेन लगाएंगे तो आपको ना आगे का काटना है ना पीछे का, फिर वो तो बगली की साइड चेन लग जाएगी। ये नीचे की साइड हम तुरपाई करेंगे तो हम एक इंच तुरपाई के लिए कपड़ा अलग से लेंगे यहाँ पे। तो ये हमारा पीछे का है। अब एक कपड़ा बचा हुआ है हमारे पास, तो इसमें से हमें बाजू निकालनी है। तो देखिए यहाँ पे हमारे कपड़े की जो चौड़ाई है वो पंद्रह इंच है, तो इसको हमें ऐसे करना है और इसको इस तरह। यहाँ पे लंबाई है वो है हमारे कपड़े की साढ़े नौ इंच, तो आठ इंच की लंबाई रखेंगे हम इसकी। चार इंच हम यहाँ पे लेंगे, कटिंग का निशान लगाएंगे। आधा इंच यहाँ पे भी कटिंग करेंगे मोरी का।
एक इंच हम यहाँ पे सिलाई में कपड़े को दबा देंगे। अब ये हमारी दोनों बाजू हो गई। बाजू पे हमारे कढ़ाई नहीं है, लेकिन हम यहाँ पे लेस लगा सकते हैं। और ये हमारा पीछे का है और ये हमारा आगे का है। तो देखिए जो हमारी लंबाई थी उसके हिसाब से हमने नीचे लंबाई बढ़ाई है और ऊपर तो हमें यहीं पे सिलाई लगानी है गले के हिसाब से, क्योंकि अगर हम गले की लंबाई ज़्यादा रखेंगे तो फिर ये नीचे की साइड आएगा ये डिजाइन। तो जिसका ये कपड़ा है उसने ऐसे ही बोला है कि हमारे गले की लंबाई इसकी जो डिजाइन है उसी के बराबर रखना, इसलिए मैंने ज़्यादा लंबाई नहीं रखी है। अगर आपकी जो डिजाइन है आप उसके हिसाब से लंबाई रख सकते हैं। तो अगर आप पे स्टिचिंग नहीं आती है तो आप प्लीज़ चैनल में देख लें। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जो भी नए लोग हैं वो हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।